Hello everyone, welcome to our YouTube channel Say Something So guys, I know आप में से बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूज हैं, काफी परिशान हैं और यह जाना चाहते हैं कि CBSC के 12th का एक्जाम अब कैंसिल हो गया है अब उसके बाद Delhi University क्या प्लाइन कर दे हैं? सो मैं आपको बता दू, आप Delhi University के नोटिफिकेशन देख सकते हो जब से BSC का 12th का एक्जाम कैंसिल हुआ था तो बहुत सारे ऐसे फेक न्यूज आ ले थे कि इस बाद Delhi University एंट्रेंस एक्जाम करवाएगी पहले भी मैंने आपको बताया है कि एंट्रेंस एक्जाम होते हैं बट हर सब्जेक्ट हर कोर्स में नहीं होते हैं BCA में होते हैं, BBA में होते हैं इसमें एंट्रेंस एक्जाम होते हैं मैंने इसके रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने बताया है किन courses में entrance exam होते हैं, किन courses में merit basis पे admission होता है और किन course में merit और entrance दोनों basis पे आपका admission हो सकता है तो उसका link मैं description box में दे दूँगी आप जाके देख लेना तो इस बार भी वही rule है, कोई नया notification नहीं आया है मैं देखी social media पे बहुत सारे ऐसे fake news है जहां ये खबरी आ रही है कि Delhi University इस बार सारे courses के entrance exam करवाएगी बट मैं आपको light दिखाऊंगी and proof दिखाऊंगी कि आप देखें and such जो news है उसे जाने तो आप screen पर देख सकते हैं इसमें लिखा है कि Delhi University हर साल की तरह इस बार भी merit basis पे ही admission लेगी तो आपको और दिन की तरह इस बार भी थूरे दिनों और वेट करना परेगा admission के लिए बिकिस अभी कुछ दिनों बार Delhi University registration form निकालेगी जिसमें आपको register करना परेगा Delhi University के website पे after that आपको merit basis पे ही admission होगा mostly courses जिनमें merit basis पे पहले admission होता था सारे process वही रहेंगे और रही बाद आपकी CBSC के result की वो जब result आएगा आपका CBSC का 12 का after that Delhi University merit basis declare करेगी cut-up निकालेगी जिसमें आपनों relax रहे हैं आपको कोई tensor लेने की ज़रूरत नहीं है because say something हमेशा आपके साथ था है और रहेगा इसलिए आपको इस चैनल को subscribe करना पड़ेगा ताकि जो भी new notification आए कुछ भी Delhi University से related news आए मैं आपको फटा-फट से update कर दूँगी आपके channel say something पे तो आप जाओ फटा-फट से subscribe करो, like करो and जादिस जादिस वीडियो को share करो ताकि हर बच्चे की confusion दूर हो पाए and जो इतने dilemma में थी कि इस बार Delhi University में entrance exam होगा की नहीं होगा तो वो relax हो जाए जब आपके CBSE का result आएगा उसके बाद ही Delhi University cut-up निकालेगी so be calm and please maintain patience okay friends so I wish कि आपके लिए ये वीडियो बहुत important होगी because बहुत सारी messages आ रहे हैं मेरे पास WhatsApp पे आ रहे हैं Instagram पे आ रहे हैं Gmail पे आ रहे हैं YouTube पे आ रहे हैं कि इस बार Delhi University में कैसे admission होगा तो मैं आपको declare बता दू हर साल की तरह इस बार भी merit basis पे ही admission होगा but आपको थोड़ा wait करना पड़ेगा अपने result के लिए after that आपको cut up के लिए wait करना पड़ेगा मैं आपको सारे process बताऊंगी everything I will clear but you will have to share this video and subscribe this channel thank you so much guys thank you